हेलो my dear students, आज मैं आपको पढ़ाऊंगा homolytic and heterolytic क्लेवेज। ये आपका टाइप्स ऑफ क्लेवेज का पार्ट है, जिसमें दो तरीके के क्लेवेज होते हैं, एक होता है हेट्रोलिटिक, दूसरा होता है homolytic क्लेवेज। बहुत इजी पार्ट है जिसमें आप तीन टर्म्स को याद रखिएगा। इसमें आएंगे, एक होगा इलेक्ट्रोफाइल, एक होगा न्यूक्लियोफाइल और तीसरा होगा आपका फ्री रेडिकल। ठीक है, याद रखिएगा इसको बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Types of cleavage, types of cleavage लिखेंगे या फिर फिजन, टाइप्स ऑफ फिजन भी बोलते हैं इसको, या फिर टाइप्स ऑफ क्लेवेज। अलग अलग बुक में ये अलग अलग नाम है, एनसीईआरटी में फिजन है वर्ड, ठीक है ना। टाइप्स ऑफ फिजन दो तरीके के हैं। पहला, पहला है आपका homolytic fission या क्लेवेज, ठीक है ना, फिजन या क्लेवेज। दूसरा है आपका हेट्रोलिटिक, heterolytic क्लेवेज या फिजन। सबसे पहला वाला स्टार्ट करते हैं homolytic. देखिए बेटा, homolytic fission, homolytic fission क्या होते हैं पहले एग्जांपल देखते हैं इसका, उसके बाद आप इसकी स्टेटमेंट खुद ही बना लेंगे बेटा, ठीक है। सुनिए ध्यान से। <clears throat> Suppose कहते हैं कि भाई मेरे पास ना क्लोरीन और क्लोरीन के बीच में बॉन्ड है और इस पे मैं डालता हूं एच न्यू। एच न्यू आप लोगों ने प्लांक्स क्वांटम थ्योरी में पक्का सुना होगा, E is equal to H nu, ठीक है। तो ये E is equal to H nu में जो E होता है वो होता है आपका एनर्जी ऑफ लाइट, ठीक है। तो एच न्यू सेम वही है, तो इसको मैं सनलाइट भी यूज कहता हूँ, ठीक है, सनलाइट भी कहता हूँ इसको मैं, तो इसको सनलाइट के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है। जैसे ही सनलाइट Cl और Cl के बीच में पड़ेगी तो ये बॉन्ड टूटेगा, और ये बॉन्ड टूटेगा तो इसके इलेक्ट्रॉन कहाँ मूव होंगे, ये मूव होंगे उस एलिमेंट की साइड जिस साइड में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। अब ये भी Cl है, ये भी Cl है, तो किसकी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, यहाँ तो दोनों की बराबर ही है, दोनों की बराबर है तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बराबर बराबर बढ़ जाएंगे। इसमें इस बॉन्ड में इसका भी इलेक्ट्रॉन है, इस बॉन्ड में इसका भी है, तो ये वाला अपना इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ये वाला अपना ले लेगा, तो ये दिखेगा कुछ इस तरीके का, ऐसे एरो बनाने हैं, ठीक है ना, सिंगल एरो है, ठीक है। तो इस कंडीशन में ना आपका पॉजिटिव बनेगा ना ही आपका बनेगा नेगेटिव, तो क्या बनेगा, रेडिकल। क्या बनता है, फ्री रेडिकल। तो क्लोरीन पे रेडिकल बन जाएगा, दूसरा यहाँ पे क्लोरीन पे, क्योंकि ये अपना ले गया, ये अपना ले गया, बराबर बराबर बढ़ते हैं ना इलेक्ट्रॉन, तो जनरेट होता है आपका रेडिकल। वर्ड याद रखिएगा, फ्री रेडिकल। तो ये जनरेट हुआ टू मोल्स, कितने मोल्स हुए generate, two moles, two moles of chlorine free radical, free radical, ठीक है, which are highly, which are, लिखिए बेटा, ये भी स्टेटमेंट लिखवाता हूं, ठीक है ना, which are highly reactive and unstable, and unstable. याद रखिएगा पॉजिटिव नेगेटिव कैटायन और एनायन से भी ज्यादा, कैटायन और एनायन से भी ज्यादा रिएक्टिव होते हैं कौन? आपके फ्री रेडिकल्स, ठीक है। तो homolytic fission में क्या है, जो कोवेलेंट, ये जो भाई नॉन मेटल नॉन मेटल के बीच में है तो ऑब्वियसली ये कोवेलेंट बॉन्ड होगा, तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, इस तरीके से इसकी स्टेटमेंट लिखेंगे बेटा, equal distribution, equal distribution of share pair of electron, pair of electron between two homoatomic, homoatomic मतलब सेम एटम के बीच में जो बॉन्ड होगा, होमोएटॉमिक मतलब सेम एटम के बीच में बॉन्ड होगा, होमोएटॉमिक। अब होमोएटॉमिक होगा तो मॉलिक्यूल लिखूंगा कंपाउंड लिखूं, मॉलिक्यूल, सेम एटम से मिलकर बनने वाली चीज मॉलिक्यूल होती है, तो homoatomic molecule, molecule called, called homolytic fission, homolytic fission, homolytic जो भी बोलते हैं आप, homolytic fission. तो ये इसकी स्टेटमेंट है, याद रखिएगा। और इसमें जनरेट क्या होता है, याद रखिएगा, क्या जनरेट होता है, फ्री रेडिकल। क्लियर है? जैसे कि आपने देखा होमोलिटिक में बराबर बराबर इलेक्ट्रॉन बटे, बराबर बराबर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, इसी तरीके से हेट्रोलिटिक में अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा। क्लियर है? नोट करिए इसको, बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले पे, चलिए बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा इसका, और कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बेटा, वीडियो अगर अच्छी लगे तो दोस्तों को भी शेयर करिएगा बेटा। देखिए अब दूसरा है आपका heterolytic fission, heterolytic fission, heterolytic fission, heterolytic fission. इसमें क्या होगा, पहले एग्जांपल देखते हैं फिर इसकी स्टेटमेंट लिख लेंगे, ठीक है ना। तो सपोज कहता हूं मैं कि भाई मेरे पास ना HCl है, अब HCl में दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अलग अलग है, तो Cl की ज्यादा है तो ये जो बॉन्ड है इसकी इलेक्ट्रॉन कौन खींच लेगा, Cl। तो Cl पे क्या चार्ज होगा, नेगेटिव, तो H पे क्या होगा, तो जो पॉजिटिव चार्ज वाला होता है उसे बोलते हैं हम इलेक्ट्रोफाइल। क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल्स। और इलेक्ट्रोफाइल्स क्या होंगे भाई, पॉजिटिव है तो इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल है इसका मतलब इलेक्ट्रोफाइल्स आर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। क्या होते हैं, electron deficient, electron, they are, they are electron deficient, in nature, ठीक है। और दूसरा ये क्या है आपका जो, अ, नेगेटिव वाला होगा उसे बोलेंगे न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल क्या होगा भाई, नेगेटिव है तो ऑब्वियसली रिच होगा, electron rich, they are electron rich, they are electron rich in nature. Clear है बेटा? तो होमो, अ, हेट्रोलिटिक में आपके इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल जनरेट होते हैं और homolytic में फ्री रेडिकल, वर्ड याद रखिएगा। क्लियर है? अब यहाँ पे, अ, कैसा, अ, डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, इक्वल अनइक्वल अनइक्वल, तो इसको लिखिएगा unequal, unequal distribution, unequal distribution of shared pair of electron, pair of electron between two heteroatomic, यहां पे अलग-अलग एटम है ना, हेट्रो, हेट्रो एटॉमिक, अब मॉलिक्यूल होगा कंपाउंड, कंपाउंड, ठीक है, हेट्रोएटॉमिक कंपाउंड कॉल्ड, कॉल्ड क्या, heterolytic fission, heterolytic fission. इतनी इजी और सिंपल डेफिनेशन है। क्लियर है बेटा? तो ये आपका homolytic और हेट्रोलिटिक है, ठीक है। अच्छा, मैं आपको इसके बाद अब, अ, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल का ब्रीफ लेक्चर दे रहा हूं, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा और ये भी इंपॉर्टेंट टर्म है, ठीक है ना, एमसीक्यूज में जनरली पूछ लिया जाता है, नीट में भी, जेई में भी। क्लियर है? चलिए वर्ड याद रखिएगा, फ्री रेडिकल, अ, सॉरी इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल, ठीक है ना। चलिए एक वर्ड है आपका जो अभी आपने देखा, इलेक्ट्रोफाइल्स, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल को ना मैं जनरली या फिर हम सब जनरली ई पॉजिटिव से डिनोट, अ, डिनोट करते हैं। और दूसरा है आपका न्यूक्लियोफाइल, क्या है बेटा, न्यूक्लियोफाइल। और न्यूक्लियोफाइल को जनरली मैं नेगेटिव, एन यू नेगेटिव से डिनोट करता हूं। क्लियर है? एन यू नेगेटिव से, क्लियर। अच्छा, इलेक्ट्रोफाइल जैसे मैंने बताया, इलेक्ट्रोफाइल्स क्या होते हैं बेटा, इलेक्ट्रोफाइल्स होते हैं आपके इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो वर्ड यार याद रखिएगा, दे आर, फिर से लिखिए, दे आर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। और भी अच्छी अच्छी डेफिनेशन स्टेटमेंट लिखाऊंगा इसके अंदर। They are electron deficient species, electron deficient species, species, they are electron deficient species. पहला तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है। दूसरा भाई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, ठीक है, तो हर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज जो होती है वो आपकी क्या होती है, लुईस एसिड होती है। क्या होती है, आपने पढ़ा होगा आयनिक इक्विलिब्रियम में ना, आर्हेनियस एसिड बेस कॉन्सेप्ट है, Bronsted Lowry acid base concept है और लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट है। तो जो भी, अ, <clears throat> इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है वो लुईस एसिड होते हैं। तो they are They are Lewis acid. ये क्या होते हैं? Lewis acid. अच्छा, इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या होंगे आप सुनिए ध्यान से। इसके एग्जाम्पल दो तरीके से देख सकते हैं, एक तो ऑक्टेट रूल में, एक पॉजिटिव चार्ज। हर पॉजिटिव चार्ज जिस पे भी पॉजिटिव चार्ज है वो क्या होगा आपका? इलेक्ट्रोफाइल। जैसे Na पॉजिटिव हो गया, H पॉजिटिव हो गया, ठीक है, CH3 पॉजिटिव हो गया, NO2 पॉजिटिव हो गया, हम्म, और SO3H पॉजिटिव हो गया, CH3 C double bond O positive हो गया, ETC, ठीक है। और भी हो सकते हैं जैसे जो electro, अ, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट ऑक्टेट रूल को ऑबे नहीं करते और उसमें भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। जैसे सपोज आपका हो गया BCl3, BCl3 में B जो है वो सेंट्रल एलिमेंट है, B के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? तीन, बोरोन है ना, और बोरोन कितने बॉन्ड बना रहा है? तीन, तीन मतलब कितने इलेक्ट्रॉन? छह, तीन बॉन्ड मतलब छह इलेक्ट्रॉन, और ये लेस देन एट है, लेस देन एट क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो ये इसके पास सेंट्रल बी बोरोन के पास लेस देन एट इलेक्ट्रॉन है, boron has less than eight electrons, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द कौन सा rule? Octet rule, octet rule, octet rule के अकॉर्डिंग, इसलिए क्या है? एक तरह का इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है, ऐसे भी याद रखिएगा। अब आते हैं न्यूक्लियोफाइल पे। न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच होंगे, ठीक है, सुनिए ध्यान से, दे आर इलेक्ट्रॉन, बोलिए, रिच स्पीशीज, ठीक है। दूसरा, अब भाई इलेक्ट्रॉन रिच है तो लुईस एसिड होगा, बेस होगा, लुईस बेस होगा, क्या होगा? They are Lewis base, Lewis base, ये क्या होंगे? Lewis base, Lewis base. अब इसके एग्जांपल, जो न्यूक्लियोफाइल है ना वो तीन कैटेगरी में बटेंगे। ये दो तरीके से बटे, एक तो पॉजिटिव चार्ज वाले बटे, दूसरा ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग जिसके पास आठ से कम इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। जो न्यूक्लियोफाइल है वो तीन कैटेगरी में बटेंगे, न्यूक्लियोफाइल तीन में, देखिए ध्यान से। पहला कि वो नेगेटिव होगा, क्या होगा? नेगेटिव। दूसरा उस पर क्या होगा? लोन पेयर, क्या होगा? Lone pair. तीसरा हो सकता है जिसके पास आठ से सेंट्रल एलिमेंट पे आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है। Central element have element have more than more than eight electrons, ठीक है। तो इसके एग्जांपल्स देखते हैं बेटा, ध्यान से सुनिए। अब नेगेटिव लोन पेयर वाला, नेगेटिव के देखते हैं, Cl negative, Br negative, OH negative, ठीक है, ईटीसी बहुत सारे हो गए। लोन पेयर में NH3 हो गया, N पे लोन पेयर होता है, पानी हो गया, O पे दो लोन पेयर होते हैं, PS3 हो गया, P पे एक लोन पेयर होता है, ठीक है। और सेंट्रल एलिमेंट के लिए आपका SF6 हो गया। सल्फर कितने बॉन्ड बना रहा है SF6 में? छह, छह मतलब कितने इलेक्ट्रॉन? बारह, मोर देन एट है, ठीक है। PCl5 हो गया आपका, P कितने बॉन्ड बना रहा है? पांच, पांच मतलब दस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या होंगे इस के अकॉर्डिंग न्यूक्लियोफाइल से। क्लियर बेटा? तो ये आपका न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल का ब्रीफ लेक्चर है। याद रखिएगा बेटा, कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे अपने दोस्तों को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करके जाइएगा। तब तक के लिए टेक केयर।